दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Tec Civil में। यहाँ मैं एक और इम्पोर्टेंट आपके लिए वीडियो लेकर आ गया हूँ। यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ पे जो है घर का plinth beam यानी कि रोड से ले करीब तीन से चार फीट ऊपर, अब इसका जो ग्राउंड लेवल है उस पर ये मकान बन गया है। अब वहाँ पे इसका plinth beam डालना है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में सबसे पहला जो पॉइंट है मैं आपको बता दूँ कि कहाँ पर हमें ground beam और plinth beam एक ही घर में दोनों जगह देना है। तो जैसा कि आप यहाँ देखें, यहाँ पे आपको ground beam नीचे दिखाई दे रहा था। अब इस पे आप ऊपर देख रहे हैं कि ये तीन से साढ़े चार फीट तक दीवार उठाने के बाद अब इस पे plinth beam का सरिया बांधा गया है। अब इस पे plinth beam की ढलाई करनी है। तो दोस्तों सबसे पहला जो हमारा सवाल है कि ground beam और plinth beam, ध्यान से आप देखिए सुनिएगा कि कहाँ पे देना ज़रूरी है। तो ये चीज़ में बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर ने हमसे सवाल किया था कि सर ये कहाँ पे हम देंगे और कहाँ पे सिर्फ हमें plinth beam और DPC देना है। तो मैं ये दोनों चीज़ आपको यहाँ डिटेल में बताऊंगा, वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही नए नए और अच्छी अच्छी वीडियो आपको देखने को मिलती रहे। अब जैसा कि यह दोस्तों देख रहे हैं, यहाँ पे ये रोड से करीबन एक फीट नीचे यहाँ पे खुदाई हुआ है। अब यहाँ पे plinth beam के ढलाई के लिए तैयार किया जा रहा है। सरिया यहाँ पे बांध दिया गया है, साइड साइड में ईंट की शटरिंग लगाई जा रही है। आ, तो अब इसको यहाँ पे plinth beam ढाल के उसका जो ग्राउंड का लेवल है, ग्राउंड से आप देख सकते हैं रोड पे यहाँ पे लोग खड़े हैं, उससे नीचे यहाँ पे उसको तैयार किया। और फिर इसके बाद अब ये जो ground beam है इसको ढलाई के बाद फिर इस पर जो चुनाई है करीबन तीन से चार फीट तक चुनाई किया जा रहा है, यानी कि ब्रिक वर्क करने के बाद फिर उसके बाद से plinth beam का सरिया यहाँ पर डाल के और यहाँ पर ढलाई होने वाली है, जो कि आगे मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता दूं कि ये कहाँ पे ऐसा करना ज़रूरी है जहाँ पे आप ground beam भी दे रहे हैं और साथ में आप plinth beam भी दे रहे हैं। तो मान लीजिए कि आपका हिली एरिया है या फिर जहाँ पे बारिश काफ़ी ज़्यादा होती है या अगल-बगल आपका मकान नहीं है, वहाँ पे पानी लगा हुआ रहता है, वहाँ का मिट्टी का जो बियरिंग कैपेसिटी है बहुत कम है। तो सबसे पहले आप जैसे यहाँ पे देख रहे हैं आपको वहाँ पे ground beam देना है। एक तो ये कंडीशन हो गया। दूसरा कंडीशन ये हो गया दोस्तों कि मान लीजिए कि रोड से आपका जो ज़मीन है वो चार फीट से ज़्यादा है या मतलब साढ़े तीन चार फीट तक है या चार फीट से ज़्यादा है, तो फिर आपको सबसे पहले वहाँ पे अगर आपको बेसमेंट नहीं बनाना है उसके ऊपर आपको करना क्या है कि चार फीट उठाना है, पाँच फीट उठाना है, चार फीट पे आपका रोड लेवल पे आ जाएगा, फिर दो फीट आप और उठाते हैं तब जाके आप अपना DPC या फिर वहाँ पे plinth beam देते हैं। तो उस केस में अगर रोड से आपका चार फीट नीचे है तब आपको क्या करना है, चार फीट के बेस पे यानी नीचे जाकर वहाँ पे आपको ground beam डालना है, फिर आपको चार फीट तक चुनाई करना है, तब आपका रोड लेवल आ जाएगा। रोड लेवल आने के बाद फिर आपको और दो फीट ऊपर चुनाई करना है, जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं।
फिर आपको उसमें मिट्टी की फिलिंग करनी है, मिट्टी की फिलिंग करें, मोरम की फिलिंग करें। फिलिंग करने के बाद फिर आपको जैसा आप देख रहे हैं कि अब इसके ऊपर यहाँ पे plinth beam बांधा जा रहा है, उसका ढलाई करने के लिए इसको तैयार किया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं कि नीचे से जितनी भी दीवार आई है चार फीट नीचे से, वो सब पे यहाँ नौ नौ इंच का दीवार चलाया गया है। सब पे plinth beam आपको दिखाई दे रहा होगा। और बीच में जो है यहाँ पे बीम के लिए यहाँ पे कोई दीवार नहीं दिया गया है, सिर्फ ईंट बिछाकर मसाले से और फिर उस पर अब सरिया बांध के उसकी ढलाई कर दी जाएगी। फिर आप इसके ऊपर अपना दीवार उठाते रहिए। तो ये दो कंडीशन में आपको ground beam और plinth beam दोनों देना है। और दोस्तों ऐसे तो अब देखा जाए तो आप अपने घर की मजबूती के लिए DPC जहाँ पे देते हैं वहाँ पे भी आप नीचे भी एक बीम दे सकते हैं और DPC की जगह भी आप plinth beam दे सकते हैं अगर आपका उतना बजट है तो, जिससे घर भी काफ़ी मजबूती होता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। plinth beam पे आप वाटर प्रूफिंग करके फिर ऊपर का दीवार उठा उठा सकते हैं, इससे भी घर काफ़ी मजबूत होता है। अब दोस्तों अगला हमारा सवाल था कि फिर plinth beam और DPC कहाँ पर दिया जाए। अब देखिए मैं वही चीज़ आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिएगा कि आपको नीचे ग्राउंड लेवल पे यानी कि जो ज़मीन का लेवल है वहाँ पे आपको ये plinth beam दिखाई दे रहा है। ये नौ इंच का यहाँ पे plinth beam आपको दिखाई दे रहा है। उसके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे ढाई फीट का दीवार उठाया गया है। फिर यहाँ पे आपको ये DPC का एक दो इंच का कंक्रीट का बैंड दिखाई दे रहा होगा, यानी कि कंक्रीट वहाँ पे किया गया है, कंक्रीटिंग किया गया है दो इंच का DPC का। फिर उसके ऊपर मेन जो दीवार है वो उठाई गई है। जैसा कि आपको मैं यहाँ पे भी दिखा देता हूँ, ये रोड लेवल आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये plinth beam है और वहाँ पे ढाई फीट उठा के तीन फीट उठा के जितने भी आपको अपना मकान उठाना है उसके ऊपर आपको ये ब्लैक कलर का कंक्रीट दिखाई दे रहा होगा, वो DPC है हमारा दोस्तों। तो ये बड़ा सवाल है कि फिर कहाँ मतलब किस मकान में कैस किस जगह पे हमको plinth beam देना है और DPC देना है। तो देखिए आप रोड लेवल पे अपना जब नीचे से आप नौ इंच का दीवार चारों साइड से उठा के ले आएँ, बीच में से उठा के लाएँ, जहाँ जहाँ आपका कॉलम और बीम ज्वाइन हो रहा होगा, फिर आपको उस लेवल पे आप ज़मीन के लेवल पे plinth beam डाल दें। फिर आपको जितना मकान उठाना है, कम से कम जो आईएस स्टैंडर्ड कहता है कि आपको कम से कम रोड से छः से छः इंच से एक फीट तो ऊपर आपको मकान रखना ही है। तो हम तो आसपास जो मकान बने रहते हैं उस हिसाब से हम सोच लेते हैं कि हम मकान दो फीट उठा रहे हैं, तीन फीट उठा रहे हैं, तो उतना हम डिसाइड कर लेते हैं, फिर अपना मकान को उठा लेते हैं। तो जितना हम मकान उठाते हैं, मकान उठाने के बाद सबसे नीचे हम plinth beam डाल दिए, ढाई फीट का चुनाई कर दिए। फिर हम क्या किए कि वहाँ दो इंच का DPC डालते हैं। तो हम दो इंच का जो DPC डालते हैं वो दोस्तों क्यों डालते हैं, क्यों हम DPC डालने के बाद हम क्या करते हैं कि हमारा जो नीचे का दीवार है DPC से जो हमारा दो जो दो इंच का DPC रहता है उससे नीचे तक हमारा वहाँ मिट्टी की भराई होती है।
घर में अप्लाई करना चाहिए, अपने DPC या plinth लेवल के ऊपर अप्लाई करना चाहिए, जिससे आपके घर में बहुत हद तक दोस्तों सीलन यहाँ की समस्या है वो ठीक हो जाती है। यहाँ दोस्तों मैं भी नहीं कह रहा हूँ कि आपका सौ परसेंट यहाँ सीलन की समस्या का मैं निपटारा बता रहा हूँ, मैं लेकिन इतना।
जो हमारा जितना भी फाउंडेशन है, हमारा मकान है, उसमें हम मिट्टी का बालू का भराई कर देते हैं। कभी भी आपको DPC से दो इंच या तीन इंच नीचे रखना चाहिए, क्योंकि अगर आप DPC में चिपका देंगे अपने मिट्टी को तो नीचे से अगर मिट्टी में वो सीलन आएगा तो वो धीरे धीरे DPC पे भी DPC के ऊपर आपका दीवार रहता है, मेन दीवार, तो DPC के टच में जब वो आएगा तो आपके दीवार पे भी वो सीलन चढ़ेगा, तो आपका प्लास्टर पेंट सब खराब होने लगेगा। इसीलिए मिट्टी कभी भी आपको दो इंच नीचे भरना है और DPC करने के बाद कंक्रीटिंग, उसको आपको वाटर प्रूफिंग कर देना है। वाटर प्रूफिंग के लिए आपको बहुत सारे मार्केट में केमिकल मिल जाता है, ठीक है, सब आप बिटुमिन भी लगा सकते हैं। बहुत लोगों ने सवाल किया था मेरे से कि बिटुमिन तो प्लास्टिसिटी बना देता है, प्लास्टिक फॉर्म हो जाता है, तो उसके ऊपर हम ईंट का चुनाई करेंगे तो क्या होगा कि बॉन्डिंग बना लेगा। दोस्तों मार्केट में उस तरीके का DPC कोटिंग के लिए भी बिटुमिन बनाया जाता है स्पेशल, आप उसको लगाइएगा तो आराम से उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। उस पर आप ईंट की चुनाई कीजिए, बहुत अच्छा बॉन्डिंग बनाएगा। फिर उसके बाद उसको और भी वाटर प्रूफिंग करने के लिए बहुत सारे केमिकल मिल जाता है, जैसे डॉक्टर फिक्सिट का आप यू आर पी यूज कर सकते हैं, पी डी क्री टू के प्लस आता है वो यूज कर सकते हैं, सीका का आता है केमिकल जो कि मेनली DPC के लिए वाटर प्रूफिंग के लिए बनाया जाता है। तो DPC क्या होता है, एक आपका बैरियर का काम करता है, जो कि नीचे का जो मिट्टी का सतह है फर्श को और ऊपर की दीवार को वो एक बैरियर बनाता है, बीच में बंधक बन जाता है, जो कि सीलन को चढ़ने नहीं देता है। DPC अगर आप नहीं देते हैं और मिट्टी डायरेक्ट भर देते हैं, डायरेक्ट नीचे से दीवार उठा देते हैं, तो वहाँ से आपके घर में पूरा सीलन आने का चांस रहता है। तो आपको देखिए नॉर्मल जो घर बनाते हैं आपका मतलब कहीं कोई दिक्कत नहीं है, हिली एरिया में नहीं है, ज़्यादा पानी वानी आसपास आपका खेत उत नहीं है, तो आप वहाँ पे आराम से क्या करें कि अपना जो रोड के लेवल से नीचे से दीवार उठाएं नौ इंच का, और बीम बीम डालने के बाद आपको दीवार उठाना है और फिर उसके ऊपर दो फीट तीन फीट के बाद DPC डाल के आप ऊपर का अपना मकान बना सकते हैं।